आज हम बात करेंगे जो ताल होती हैं जो छे परकार की इंडियन क्लास्कल मुजिक में ताले होती हैं उन तालों में अलग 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 उन तालों के बोल क्या होते हैं और उन तालों की मात्राय क्या होती हैं जैसा कि आप ज्यानते हैं कि इंडियन क्लास्कल मुजिक में होती ह तैले कहर्णा ताल रूपक ऩाल एक ताल ताल michail औल activities अलग अलग अलगते और इस तो बोल होते हैं आप मट्रा की जह से ईटमाद्ले η यह सब्सक्राइब schlimmer अगर आप नेरे चैनल के जोड़े हिए तो आपको कभी ये हूप को को सिस्क्स रावा ताल नाव ही उनकी टालि खाली जाने के को सिस करेंगे और उनको हाथ पर इस्ट शाल हैं लीली User तो दादराताल टू पार्ट में डिवाइड हो गए अब दादराताल के जो फस्ट पार्ट है और फस्ट पार्ट के जो फस्ट मात्रा है 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब जो 1 है उस पर है ताली और 4 है उस पर है खाली 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यह हो गई दादराताल अब दादराताल के जो बोल है वो है 1, 2, 3, 4, 5, 6 पे जो बोल है धा दिन न, धा तिन न 1 पे आता है धा 2 पे आता है दिन और 3 पे आता है न और फिर अगें 4 पे आता है धा लेकिन 5 पे आता है वो आता है तिन एन जो 6 प्राता है वो ना तो अगर ये आप हाथ प्रेक्टिस करेंगे तो कैसे करेंगे धा धिन ना धा तिन ना धा धिन ना धा तिन ना तो ये हो गई धादरा ताल इसके आपको लहजों को समझना है कि हाँ ये डो पार्ट में डुआइड है और दो पार्ट में जो इसकी ले रहेगी, वो ऐसे ही रहेगी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अगर आपको प्रैक्टिस करना है, तो पहले आप बोल कर प्रैक्टिस ना करें, पहले आप गिंती पर प्रैक्टिस करें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब इसको हाथ पर कैसे करना है, आपको पहली मातरा पर अप्टू पर फिंगर को ऎसपर रखना है इस हाथ की हधेली पर Two and three See are Otherwise One, two, three अब खाली को यह परेप्रेजन करना है जो प्रसित करना है जो पेस्ट करना है यह ऐए सचना है कली agree only three four five six five six five six को अपनी फिंगर्स पर आपको रखना है अब इस ताल का जो यूज हुआ है बालियूड मुजिक में या अमारे जो फिल्मों में यूज हुआ है तो वह जो सांग्स है वह शांग्स की लिस्ट यह रही लाव ताल नमबर टू रूपक ताल सेवन वातरा के ताल सेवन बीड की ताल अब जो इसके डिवाइड है इस साल के जो भाग है वह यूज है वह तीन परकार के तीन परकार के प्रकार इक प्रकार शिक्स इवन यह एक डिवाइड अब इसके जो बोल हैं वो हैं तिन तिन ना एक धिन ना टू दिन ना थ्री अब यह तीन पार्ट में डिवाइड हो गए तिन तिन ना दिन ना और यह 7 बीट हुई 7 विट को 3 पार्ट में डिवाइड कर लिए गए पार्ट में डिवाइड किया गए इसको interesting मनाने के लिए अब जो है आप देखते हैं कि हाँ इसकी जो सबसे पहले आप गिंती पर practice करें इसको हाथ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब इस जो ताल में इस ताल में दो ताली है एक खाली है तो जो इस ताल के पहला विवाग है पहली विवाग में खाली है जड़ातर जो ताले होती है सारी तालों पर पहली मातरा पर जो ताली होती है जैसे कि मैंने पिछली वीडियोज में भी कहा है अब जो इस जो ताल है, ये रूपक ताल तो रेयर ताल है, इसमें पहली मतरपर काली है, बाकि दूसरी बाकि अलग जो दो विवाग हैं, जो दो डिवाइड हैं, उस पर ताली है, one, two, three, k काली, अब जो four पर ताली है, and again six पर ताली है, तो आपको किस तरह से रेप्रेजन कर ताल नंबर थ्री कहरवा ताल सबसे पापलर और सबसे जड़ा यूज होने वाली ताल जैसे कि आप लोग जानते ही हैं तो इस ताल की जो मात्रा है वह आठ मात्रा कुछ लोग इस ताल को चार मात्रा भी कहते हैं अब इस ताल को आप जहें चार मात्रा कहें चाहें आठ मात्रा कहें बात बराबर है कि वह उसको घुमा फिरा जाता है अब चार मात्रा कर लेंगे तो और इंट्रेस्टिंग बन जाएगी यह ताल अब इस ताल के जो बोल हैं वह है धागे नाति नाका धिन्ना अब इस ताल क प्सक्राइब भां पर बोलं है धा और जो टू पर बोले कहने वह एंड और पहें पर लोक सरफ पर दे अगरा हून से पेस करेंगे कि दहां मिपा उसके तो आप पैस करेंगे और इसको अगर है तो पुड़े बालिव्ड मुजूजिट में पुरी मुवीज में पुरी फिल्मों में पुरे इंडिप्ट सायगश में पुरे इंडेपेंडन्ट साओं समें में पुरे इंडिए क्लासिकल मुजिक व styl उव में तो यह किस तरह से play होगी इसके विभाग है इसको जो divide किया गया है वह चार पार्ट में नमबर वन धिनना नमबर टू धिनना नमबर तरी दिनना नमबर फोर धिन धिनना अब जो इसकी ताली है नमबर वन पर धिनना और फिर जो तीसरी बीड है तीसरी मात्रा है उस पर भी और फिर इसकी सिख्त मातरा है चटी मातरा उस पर खाली है और फिर इसकी आठी मातरा उस पर ताली है तो किस दिन्ना ना न तो इसको अगर आप इस पीड में एक लिए में करेंगे तो तो ऐसे होगा दिन्ना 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 नौ ताल नमबर फाइप एक ताल बारा मातरा की ताल इस ताल को छे पार्ट में डिवाइड किया गया है तो इसको जो गिंती पर प्ले करेंगे त पहली मात्र पर ताली है तीसी मात्र पर खाली और पाची मात्र पर ताली और फिर नवी मात्र पर ताली अब इसको जो बोल है वो है धिन धिन धागे तिर्कट तू ना कत ता धागे तिर्कट धिन ना तो इसको आप इस रसे प्ले करेंगे धिन धिन धागे तिर्कट तू ना शो device के गया है चार चार मात्रा की भाग इसकी पहली मात्रा पर ताली है और पाचवैंडे मात्रा पर ताली है और इसके जो जो नवी मात्रा है उस पर खाली है तो ये इसके बोल है एक बड़ फिर से इसके बोल रिपीट करते हैं तो ये इसके बोल है अब कम्प्लीट हुए हमारी 6 ताले और कम्प्लीट हुआ आज के लेशन अगर आपको आज के लेशन अच्छा लगा हो और कुछ नया सीखने को मिला हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको कुछ और नया सीखना कुछ पूछना है तो आप कमिन कर सकते हैं और अब आपको इसको प्रेक्टिस करना है इसको अपने हाथ पर प्रेक्टिस करिए जब आप अपने हाथ पर प्रेक्टिस कर ले तो जाएजे यूट्यूब पर और वहाँ पर सब्सक चाहिए उसकी ताल के लूब या कोई अपनेट कर लेजिए आप ताल का फिर उस ताल के साथ प्रेक्टिस किजिए इसे आपकी यह च्छे ताले पक्की हो जाएंगी छे ताले मेंसे कुछ ताले बहुत इंपॉर्टेंड है जो ज्यादा यूज उती है उसको तो आपको प्रे झाल झाल